So hello guys, welcome back to another video. So guys, जैसे सब सभी को पता है, डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन ने सिम के लिए एक नया नियम जारी किया है। अगर आपने हमारा पिछला वीडियो देखा होगा तो आपको पता होगा, अगर आपके पास नौ से अधिक सिम है तो आपको वेरिफिकेशन कराना होगा। इंडिया में एक व्यक्ति केवल नौ सिम इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर नौ से अधिक सिम है तो उसको वेरिफिकेशन कराना होगा। अगर आपका आईडी में नौ से अधिक सिम है तो आपको वेरिफिकेशन कराना होगा। अगर आप वेरिफिकेशन नहीं कराते तो आपका सिम को बंद कर दिया जाएगा। सिम वेरिफिकेशन करने का प्रोसेस अभी लाइव नहीं हुआ है। जैसे ही लाइव होगा हम आपको इस चैनल के थ्रू बता देंगे। जब से सिम वेरिफिकेशन का नियम बनाया गया है तब से फ्रॉड होना स्टार्ट हो चुका है। बहुत सारे लोगों के पास कॉल आना स्टार्ट हो चुका है, मैसेज आना स्टार्ट हो चुका है कि आपको वेरिफिकेशन करने के लिए एक ओटीपी आएगा, आपको ओटीपी को बताना है। बट मैं आपको बता दूं, अगर आपको कोई भी मैसेज करता है, कॉल करता है और ओटीपी पूछता है तो आपको कभी भी ओटीपी नहीं बताना है। किसी अनजान का आपको कॉल रिसीव नहीं करना है। सिम वेरिफिकेशन करने का प्रोसेस अभी लाइव नहीं हुआ है और स्कैम होना स्टार्ट हो चुका है। बहुत सारे लोगों के पास कॉल आ रहे हैं, मैसेज आ रहे हैं कि आपका सिम को वेरिफिकेशन करना होगा। अगर कोई कॉल करे और बोले कि सिम वेरिफिकेशन करने के लिए आपके पास एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को हमको आपको बताना होगा, तो आप कभी भी भूल कर अपना ओटीपी किसी के साथ शेयर ना करें, किसी को ना बताएं। ऐसे में आपका खाता एक ही झटके में साफ़ हो सकता है। जितना भी आपका अकाउंट में बैलेंस रहेगा सभी एक झटके में खाली हो सकता है। जैसे कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था, अगर आप सिम वेरिफिकेशन कराते हो तो आपको आधार कार्ड लेकर अपने रिटेलर के पास जाना होगा। सिम वेरिफिकेशन का प्रोसेस बायोमेट्रिक द्वारा फिंगरप्रिंट लेकर किया जाएगा, ना कि ओटीपी से। आप जब भी वेरिफिकेशन कराएंगे तो आपको फिंगरप्रिंट देना होगा, बिना फिंगरप्रिंट के आप वेरिफिकेशन नहीं करा सकते। सो गाइस, आप समझ गए होंगे कि मैं कहना क्या चाहता हूं। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, अगर कोई भी आपको कॉल करता है या फिर मैसेज करता है तो आपको कभी भी ओटीपी नहीं बताना है। ओटीपी से वेरिफिकेशन नहीं होगा, आधार कार्ड से होगा, फिंगरप्रिंट डिवाइस से होगा। तो जब भी अगर आपके पास कोई कॉल आए तो आपको ओटीपी नहीं बताना है। ऐसे में आपके साथ फ्रॉड हो सकता है। जितना भी आपका अकाउंट में बैलेंस होगा सभी एक झटके में खाली हो सकता है। सिम वेरिफिकेशन के लिए कोई भी टेलीकॉम कंपनी आपको कॉल नहीं करेगा। एक एसएमएस आपके पास सेंड कर दिया जाएगा, जिससे कि आपको पता चल जाएगा कि आपका सिम को वेरिफिकेशन करना होगा। तब अपना रिटेलर से जाकर आप वेरिफिकेशन करा सकते हो। कोई भी टेलीकॉम कंपनी आपसे कॉल करके ओटीपी नहीं पूछेगा। तो ऐसे में कोई कॉल आता है तो आपको ओटीपी नहीं बताना है, इससे आपके साथ फ्रॉड हो सकता है। सो गाइस, आई होप आप समझ गए होंगे। सो गाइस, वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक जरूर कर लेना, साथ में शेयर कर देना और चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो मिलता रहे। चलिए आज की वीडियो को यहीं एंड कर लेते हैं।